Hello friends, welcome to Studybuzz. अगर मैं IIFT exam की बात करूं तो एक डिफरेंट टाइप ऑफ एग्जाम होता है, बिकॉज यहाँ पे आपको डिफरेंट तरीके से स्ट्रेटेजाइज करना पड़ता है। इसके पीछे रीजन ये है कि एक तो यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ भी आपको क्लियर करनी होती है एंड ओवरऑल कट ऑफ भी क्लियर करनी होती है। नंबर टू पॉइंट जो है वो ये है कि इस IIFT के एग्जाम में जीके का एक एडिशनल सेक्शन आ जाता है जिसकी आपको तैयारी करके जानी है। थर्ड, जो इनके बाकी अदर सेक्शन है उसमें भी जो टाइप ऑफ क्वेश्चंस है वो थोड़े डिफरेंट होते हैं। जैसे अगर मैं वर्बल की बात करूं तो कैट में आरसीज पे ज्यादा फोकस होता है, लेकिन यहाँ पे आप वोकैबुलरी के क्वेश्चन, एनालॉजीज के क्वेश्चन, ग्रामेटिकल एरर के क्वेश्चन भी देखते हो। अगर मैं एलआरडीआई की बात करूं तो कैट में बहुत ज्यादा हिडन इंफॉर्मेशन, लेंदी क्वेश्चंस पे डिपेंडेंसी होती है, बट IIFT में कैलकुलेटिव इंटेंसिव एलआरडीआई होता है, ठीक है। तो इसी तरह से इस पूरे एग्जाम की तैयारी कैसे करें, हमारे पास इस बार अच्छी बात यह है कि हमें भाई एडिशनल 50 डेज मिल गए इस एग्जाम की तैयारी करने के लिए। लास्ट ईयर तक IIFT exam 1 वीक बाद हो जाता था कैट के बाद, सो दैट बच्चों को टाइम ही नहीं मिल पाता था पढ़ने के लिए। लेकिन इस बार आपके पास टाइम है, आपका जो एग्जाम है वो ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को है, तो आपको बहुत सिंसियर होके इस एग्जाम की तैयारी करनी है ताकि आप IIFT क्रैक कर पाओ। पर one of the best college है, हाईएस्ट प्लेसमेंट भाई देखोगे, इनका एवरेज प्लेसमेंट देखोगे काफी अच्छा है, one of the best placement India में दे रहा है। तीन कैंपसेस है जिसके लिए कॉमन फॉर्म इनका होता है, चाहे वो दिल्ली वाला कैंपस हो, कोलकाता वाला कैंपस हो, आंध्र प्रदेश वाला कैंपस हो। तो इस एग्जाम की तैयारी के लिए आपको किस तरह से डेली बेसिस पर पढ़ाई करनी है एंड कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिस पे फोकस करना है, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ऐसे जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल है Studybuzz Education, इसको फॉलो कर लेना। यहाँ डेली बेसिस पर current affairs, quant shortcuts, vocabulary words आपको मिलते रहते हैं। अब अगर मैं बात करूं सबसे पहले पेपर का पैटर्न क्या रहता है, ठीक है, तो अगर हम लास्ट ईयर की बात करें, देखो IIFT का जो पेपर पैटर्न है वो चेंज होता रहता है, नंबर ऑफ क्वेश्चन चेंज होते रहते हैं, लेकिन मैं लास्ट ईयर का पैटर्न आपको बता देता हूं ताकि आपको एक ब्रॉड आइडिया हो जाए। लास्ट ईयर क्वेश्चन आए थे one hundred ten, 110 क्वेश्चन और टोटल आपका 300 मार्क्स का पेपर था, जिसमें आपका जो जीके का सेक्शन था वो 30 मार्क्स का था, वर्बल का सेक्शन 105 मार्क्स का था, एलआरडीआई का सेक्शन 90 मार्क्स का था एंड क्वांट का सेक्शन आपका twen-, अ, 75 मार्क्स का था। जिसका मतलब हो गया जीए में जो आपकी मार्किंग स्कीम थी वो थी 1.5 मार्क्स प्लस का एंड नेगेटिव 0.5। टोटल जो क्वेश्चंस आए थे आपके सामने वो आए थे 20। उसके बाद अगर मैं वर्बल सेक्शन की बात करूं, वर्बल एंड आरसी, तो टोटल आपके सामने 35 क्वेश्चंस आए थे एंड जो मार्किंग स्कीम थी वो प्लस थ्री माइनस वन की थी। उसके बाद अगर आप एलआरडीआई देखोगे उसके टोटल क्वेश्चंस आपके सामने आए थे 30 एंड यहाँ पे भी जो मार्किंग स्कीम थी वो आपकी प्लस थ्री माइनस वन थी। अगर हम क्वांट्स की बात करें तो क्वांट्स में इनके क्वेश्चंस आए थे 25, जिसमें आपकी जो मार्किंग स्कीम थी प्लस थ्री माइनस वन की चली थी। तो टोटल आपके सामने 110 क्वेश्चंस हो गए, मार्क्स आपके पास 300 मार्क्स का पेपर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ये हर साल चेंज भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है भाई यही पैटर्न रहेगा, हो सकता है वो जीके के मार्क्स इंक्रीज कर दे, आरसी की कम कर दे, एलआरडीआई बढ़ा दे, क्वांट बढ़ा दे, वो इनके ऊपर डिपेंड करता है। IIFT is always full of surprises. लेकिन अगर हम कट ऑफ देखें तो लास्ट ईयर जो आपको मार्क्स चाहिए थे कॉल लेने के लिए वो 138 मार्क्स चाहिए थे, तो 300 में से अगर आपके 138 मार्क्स विच मींस 46% के आसपास अगर आपके मार्क्स आ गए हैं तो आपको कॉल आ गई है IIFT के लिए, ठीक है, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं। और अगर आप ईवीएस या फिर ओबीसी कैटेगरी से तो 115 मार्क्स आपको चाहिए थे एंड एससी एसटी के लिए 89 मार्क्स आपको चाहिए थे। ओवरऑल के साथ साथ आपको यहाँ पे सेक्शन कट ऑफ भी क्लियर करनी थी। 5 मार्क्स आपकी जीके की सेक्शन कट ऑफ थी, 34 मार्क्स आपकी आरसीवीए की कट ऑफ थी, 22 मार्क्स आपकी एलआरडीआई की थी और 15 मार्क्स आपकी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की थी। तो ये आपको कट ऑफ थी। तो आपको यहाँ पे ब्रॉड आइडिया ये पता चल गया है कि जो सेक्शनल कट ऑफ है वो इतनी ज्यादा हाई नहीं है। तो अगर हम देखें तो जीके में भाई सेक्शनल कट ऑफ के लिए 30 में से 5 मार्क्स लाने थे, वर्बल में 105 में से 34 मार्क्स लाने थे, एलआरडीए में 90 में से 22 लाने थे एंड क्वांट में 75 में से 15 मार्क्स लाने थे। तो इसका मतलब ये है कि सेक्शनल कट ऑफ मैनेजेबल है एंड ओवरऑल कट ऑफ आपको लगभग लगभग आप मान के चलो 50% के आसपास आप एग्जाम पेपर में ले आओ तो आपको भाई यहां से कॉल बन जाती है। तो ये तो हमारा स्ट्रक्चर रहा। अब क्वेश्चन निकल के आता है कि किस तरह से इसकी तैयारी करनी है, ठीक है, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। तो IIFT के लिए ना दो तीन चीजें आपको बता रहा हूं जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्लानर शेयर करने से पहले, सो that आप इन चीजों को बहुत ध्यान से समझ पाओ। सबसे पहली इंपॉर्टेंट थिंग क्या है, यहां पे आपको हर एक सेक्शन पे काम करना है, क्योंकि ओवरऑल कट ऑफ के साथ साथ सेक्शन कट ऑफ भी क्लियर करनी है। तो हर एक सेक्शन की आपको प्रैक्टिस करनी है, वर्बल की, क्वांट की, एलआरडीए की, जीके की। नंबर टू, आपको अपनी स्ट्रेंथ को मैक्सिमाइज करना है। जैसे ही आपको ये लगे कि भाई मेरी सेक्शनल कट ऑफ तो क्लियर हो रही है, अब आपके जो स्ट्रेंथ एरियाज है वहां पे आपको ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। देखो इस पेपर में कोई टाइम लिमिट नहीं होती, आपके सामने भाई पूरा का पूरा टाइम है। अब आप उस टाइम को कैसे डिवाइड करते हो अपनी परफॉर्मेंस को बेस्ट दिखाने के लिए, वो आपकी स्ट्रेटजी पे डिपेंड करता है। तो अगर आपने देखा कि भाई मेरे सारे सेक्शन में कुछ मिनिमम क्वेश्चंस हो चुके हैं, अब अगर आपको लगता है मेरा स्ट्रॉन्ग एरिया क्वांट है तो क्वांट के ज्यादा क्वेश्चंस करो, अगर आपका स्ट्रॉन्ग एरिया वर्बल है तो उसके ज्यादा क्वेश्चन करो। तो इस तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है। तो इसीलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप IIFT के बहुत सारे मॉक्स करो ताकि आप अपनी स्ट्रेटजी बना पाओ। आप नोटिस करोगे जितनी बार आप मॉक में डिफरेंट तरीके से अटेम्प्ट करोगे उतनी बार आपके स्कोर में बहुत ज्यादा वेरिएशन होगा। फिर आप चेक करो आपके लिए कौन सी स्ट्रेटजी बेस्ट है। नंबर फोर अगर हम बात करें तो प्रीवियस ईयर पेपर डेफिनेटली करके चले जाना, क्योंकि क्वांट में काफी सारे क्वेश्चंस होते हैं जो IIFT में रिपीट होते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, तो प्रीवियस ईयर IIFT के डेफिनेटली करने चाहिए। मैं सबको ये रिकमेंड करता हूं, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि प्रिपरेशन के लिए हमारा प्लानर क्या होना चाहिए, तो जैसे कि मैंने आपको बताया हर एक सेक्शन पे आपका फोकस होना चाहिए। इसके लिए अगर आप खुद प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये आप टाइम टेबल फॉलो कर सकते हो। अदरवाइज इस टाइम टेबल का हमारा क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है IIFT crash course eighth of December से, जिसमें बिल्कुल ही वेल स्ट्रक्चर्ड तरीके से हम लोग IIFT की तैयारी करने वाले एक वीडियो कोर्स है, जिसका मतलब आप दिन में कभी भी पढ़ाई कर सकते हो, लेकिन डेली बेसिस पे आपको डिवोट करने होंगे थ्री टू फोर आवर्स। तो अगर आप डेली थ्री टू फोर आवर्स पढ़ सकते हो तो ये प्लानर, ये क्रैश कोर्स आपके लिए अप्रोप्रिएट है। एंड अगर आप खुद पढ़ाई कर रहे हो तो ये टाइम टेबल फॉलो कर लो, आपका सिलेबस पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। तो 8 दिसंबर को सबसे पहले हम मॉक देंगे अपना IIFT 2019 का पेपर, लास्ट ईयर का एग्जाम देंगे ताकि हमें पता चल जाए कि हमारी परफॉर्मेंस कैसी रही है, ठीक है। तो अगर आप कोर्स लेते हो आपको ये सारे के सारे मॉक्स प्रीवियस ईयर हम लोग खुद ही प्रोवाइड करते हैं, सो that आपको वन स्टॉप सॉल्यूशन मिल पाए। उसके बाद अगर हम बात करें तो हमने यहाँ पे वर्बल का, फिर हमने क्वांट्स की बात करी, ये वाला टॉपिक देते हैं, स्टैटिक जीके में ये वाला टॉपिक देखना है। देन करंट अफेयर्स हमने यहाँ पे इंक्लूड कर दिया। क्वांट का अगर आप देखोगे सारे के सारे टॉपिक्स अरिथमेटिक चल रहा है। एलआरडीएम हम पहले बेसिक एलआर पूरा फिनिश करेंगे, देन वर्बल एबिलिटी में हम वोकैबुलरी भी कर रहे हैं, आरसी भी कर रहे हैं, आरसी के कॉन्सेप्ट भी कर रहे हैं, ग्रामर भी कर रहे हैं, ताकि हमारे सारे सब्जेक्ट क्लियर होते चले जाए। इधर हम स्टैटिक जीके के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, जैसे इकोनॉमी के ऊपर क्वेश्चन पूछते हैं ज्यादातर, कौन से सेंसेक्स की क्या डिटेल्स है, कौन सी कंपनीज कहाँ लिस्टेड हुई है, monetary policy, RBI, repo rate, उसके बाद डिमांड सप्लाई के ऊपर कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं, कुछ गवर्नमेंट पॉलिसीज स्कीम्स के ऊपर क्वेश्चन बन जाते हैं। तो ये सारी चीजें हमें यहाँ पे करके जानी है, ठीक है। उसके बाद अगर यहाँ पे देखो कि current affairs month on month current affairs हमने आपको प्रोवाइड करी है इस कोर्स में, सो that आपकी करंट अफेयर्स भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग होती चली जाए। इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे डे बाय डे आपका प्लानर चल रहा है, जिसमें आरसीज, एनालॉजीज, ईडियम फ्रेजेस जिसके क्वेश्चन काफी आते हैं IIFT में, word usage, grammar, synonym, antonym, तो हर एक टॉपिक एकदम IIFT पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया है, सो that आपकी तैयारी अच्छे से हो पाए। इधर हमारी बेसिक एलआर पूरी की पूरी कंप्लीट हो रही है। देन आपके जो एडवांस एलआर के क्वेश्चंस बनते हैं, linear arrangement, circular arrangement, tables and caselets, charts and diagrams, ये सारी चीजें भी हमने आपको करा दिया। इधर आप क्वांट में देखोगे तो अरिथमेटिक के बाद आपका नंबर सिस्टम स्टार्ट हो गया, देन ज्योमेट्री स्टार्ट हो गया। इधर आपकी सारी करंट अफेयर्स फिनिश हो गई है एंड जो आपके इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके के टॉपिक्स है वो भी चल रहे हैं। साथ में इधर आपके मॉक्स हैं IIFT 2016, 2015, ताकि आप भाई सारे के सारे प्रीवियस ईयर पेपर को मॉक की फॉर्म में सॉल्व करो, ताकि आपका मॉक भी हो गया एंड आपने प्रीवियस ईयर पेपर भी सॉल्व कर लिया। इसके बाद अगर आप देखोगे तो फर्दर भाई आपकी ये वाली चीजें, इधर आपका एलआरडीएम एडवांस वाला टॉपिक चल रहा है, tables and caselet, charts and diagram, data sufficiency, syllogism, and इधर आपका क्वांट में अगर आप देखोगे एल्जेब्रा पूरा फिनिश होने वाला है। इधर आपकी करंट अफेयर्स फिनिश हो गई है, स्टैटिक जीके चल रहा है और IIFT में रिसेंट ईयर में क्या हुआ है, बिजनेस अवेयरनेस के क्वेश्चंस भी आने लगे हैं। तो आपको हमने बिजनेस अवेयरनेस के भी लेक्चर दिए हैं सो दैट ये भी आप कर पाओ। बिजनेस ग्रुप्स कौन कौन से इंडिया के, कौन सी कंपनी किसके अंडर आती है, पेरेंट कंपनी कौन किसकी है, उसके बाद कौन से मेजर मर्जर्स हुए हैं, एक्विजिशंस हुए हैं, कौन सा प्रोडक्ट किस ब्रांड का है, कौन सी कंपनी किसने फाउंड की है, किस तरह की इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज है, बिजनेस पर्सनैलिटीज, कौन रिचेस्ट पर्सन है इंडिया में या रिचेस्ट वुमेन है बिजनेस वर्ल्ड में, उसके बाद इंपॉर्टेंट एडवर्टीजमेंट कैंपेन्स कौन से हुए हैं, कौन से ऑथर ने कौन सी बुक लिखी है, ये सारे टॉपिक्स भी आपको करा दिए हैं ताकि आपका जीके का सेक्शन में बिल्कुल स्ट्रांग हो जाए। इधर हमारा ये पूरा का पूरा ग्रामर खत्म हो गया है, पूरा वर्बल सेक्शन कर लिया, क्वांट्स हमने पूरा कर लिया, इधर हमने स्टैटिक जीके पूरी पूरी फिनिश कर दी सो दैट हम फुल फ्लेजेड तैयार हो जाए। इससे पहले मैंने आपको seven to eight previous year paper solve करा दिए हैं सो दैट आपका प्रीवियस ईयर का एनालिसिस भी हो चुका है। तो 14 जनवरी तक हम लोग सिलेबस फिनिश कर देंगे। उसके बाद हमारे मॉक टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे, IIFT मॉक 1, IIFT mock two three four five six seven जो बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पे है, जिसमें आपका पर्पस होगा कि अब आपको अपनी स्पीड, आपकी स्ट्रेटजी पे काम करना है। लास्ट में हम थ्री डेज अपनी फाइनल ब्रशअप के लिए देंगे, रिवीजन के लिए देंगे एंड ट्वेंटी फोर जनवरी को हम लोग एग्जाम के लिए अपीयर करेंगे। तो एक वेल स्ट्रक्चर्ड फिफ्टी डे का प्लानर है जिसमें हम लोग का टारगेट बहुत क्लियर है कि IIFT ओरिएंटेड हमें पढ़ाई करनी है। ये जो कोर्स है एक वीडियो कोर्स है जो आप अपने लैपटॉप में चला सकते हो, अपने मोबाइल फोन में चला सकते हो, किसी भी एक डिवाइस में आप एक्टिव कर सकते हो। तो आप प्लान कर सकते हो किस तरह से आपको पढ़ना है। एट्थ दिसंबर से कोर्स स्टार्ट हो रहा है, ट्वेंटी फोर जनवरी तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। तो अगर आपको कोई वीडियो रिवाइज भी करनी है आप इस वैलिडिटी के बीच में कभी भी कर सकते हो, ठीक है। आपको जो लेक्चर्स मिलेंगे आपको quant, LRDI, verbal, static GK, business awareness, current affair, मतलब फुल फ्लेजेड एक IIFT ओरिएंटेड आपको कंटेंट मिलने वाला है जिसमें हम पूरा का पूरा सिलेबस IIFT का कवर करेंगे, ठीक है। हंड्रेड प्लस आवर्स की वीडियोस आपको मिलेंगे, तो डेली बेसिस पर आपको थ्री टू फोर आवर्स की वीडियोस देखनी है, देन आपको कुछ प्रैक्टिस करनी है, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, सो that आपकी कमांड बनती रहे। इसके साथ मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ seven IIFT full length mocks, तो सेवन आपको फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे विद डिटेल्ड सॉल्यूशन एनालिसिस, ताकि आप पता कर पाओ कि आप अभी कहाँ स्टैंड करते हो। एट आपको मैं प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करूंगा ताकि आप उनको सॉल्व कर पाओ in the form of mocks. तो जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं उनको देखने से क्या होगा, उनको मॉक की तरह अपीयर करोगे तो आपकी स्पीड स्ट्रेटजी बनेगी और प्रीवियस ईयर सॉल्व भी होते चले जाएंगे, तो उसका भी आपको डिटेल एनालिसिस मिल जाएगा। अगर आप टॉपिक वाइज टेस्ट किसी प्रैक्टिस करना चाहते हो वो भी आपको एडिशनल प्रैक्टिस के लिए मिल जाएंगे। कोर्स जो है IIFT aspirants के लिए डिजाइन किया गया है एंड डे बाय डे आपको स्टडी प्लान मिलेगा ताकि आप एक एक चीज की बहुत सिंसियर तरीके से पढ़ाई कर पाओ, एक एक टॉपिक आपका तैयार हो जाए। एंड जिस ऑर्डर में मैंने आपको टाइम टेबल दिया उस ऑर्डर में अगर आप वीडियोस देखते हो तो मिनिमम पॉसिबल टाइम में मैक्सिमम आउटपुट आप निकाल पाओगे। तो ये अगर इस कोर्स में एनरोल करना चाहते हो, स्टार्ट हो रहा है एट्थ दिसंबर से। कंडीशन एक है, अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हो जो पढ़ने के लिए तैयार है तो आपके लिए कोर्स अप्रोप्रिएट है, टू द पॉइंट आपको कंटेंट मिलता है। तो ये कोर्स का फीस स्ट्रक्चर है थर्टी एट हंड्रेड रुपीज, जिसमें आपके सारे के सारे videos, mocks, previous year, topic test and पूरा का पूरा डिटेल प्लानर मिल जाएगा। अगर आप सिर्फ टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो जिसमें आपको seventh IIFT full length mocks और एट प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे, that you can take for eight fifty rupees. तो ये भाई पूरा पूरा कोर्स का डिटेल है। एनरोल करना चाहते हो वेबसाइट पर जा सकते हो Studybuzz dot co dot in. Otherwise आप हमें वेबसाइट पिंग भी कर सकते हो व्हाट्सएप पे double nine five eight nine three double seven zero five पर। तो भाई अगर आप रिजल्ट देखोगे लास्ट ईयर काफी अच्छे रिजल्ट रहे हैं जिनको बच्चों को IIFT से कॉल आई थी। आप यहाँ पे देख सकते हो this is the right mix of verbal, quant, LRDI with huge dose of motivation. उसके बाद अगर आप देखोगे बेस्ट डिसीजन टू एनरोल, उसके बाद यहाँ पे देखोगे your timely schedule help me to concentrate and to work hard at a time. Then आप देखोगे it was amazing experience of studying with Studybuzz and huge chunk of credit goes for that. तो ये आपको डिटेल्स मिल रही हैं। तो अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हो जो इस साल एक अच्छे MBA कॉलेज में जाना चाहता है तो ही आपके लिए कोर्स अप्रोप्रिएट है, क्योंकि पढ़ना तो पड़ेगा। डेली आपको थ्री टू फोर आवर्स डिवोट तो करने पड़ेंगे। अगर आप डिवोट नहीं करना चाहते, हम आपको चाहे कितना भी अच्छा कंटेंट दे दें, कितने भी अच्छे मॉक्स दे दें, प्रीवियस ईयर पेपर दे दें, डिटेल एनालिसिस दे दें, उसका कोई पॉइंट नहीं है। तो अगर आप अपने आप से ये कमिट कर सकते हो कि मैं daily three to four hours पढ़ने के लिए तैयार हूं, then you are at the right platform. आप एनरोल कर सकते हो वेबसाइट पर जाके, या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हो। जो कोर्स स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है एट्थ दिसंबर से, तो यू कैन एनरोल।
ऑन that day और उससे पहले भी आप एनरोल कर सकते हैं। So all the best, thank you so much and take care.